दोस्तों, आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं कमाल की movie hit list को, जिसमें एक आदमी का बदला आपके होश उड़ा देगा। अब आप वीडियो को भी लाइक कर दीजिए। हम चलिए कहानी शुरू करते हैं। तो movie की शुरुआत में हम विजय को देखते हैं, जो कि हमारी movie का हीरो है। विजय दिल का एकदम साफ बंदा है। भगवान की बनाई हर वो चीज जिसमें जान है वो विजय को प्यारी है। इसी कारण से वो नॉनवेज तक को हाथ नहीं लगाता। विजय के छोटे से परिवार में उसके माँ बाप और एक छोटी बहन है। हालांकि अब उसके पिताजी के कोरोना ग्रसित हो जाने के बाद घर की सारी जिम्मेदारी विजय पर आ गई थी। अब एक दिन जब विजय ऑफिस जा रहा होता है तब उसे उसका पड़ोसी दिखता है जो चूहे को पकड़कर मारने जा रहा था। तब वो विजय को देखते ही तुरंत उस चूहे को छुपा देता है, लेकिन पड़ोसी को जिस चीज का डर था वही होता है और विजय उससे चूहे का पिंजरा छीनने की कोशिश करता है ताकि चूहे को बचा सके। अब खींचा ताने में पिंजरा खुल जाता है और वह चूहा फिर उसे पड़ोसी के घर में घुस जाता है। इससे वो पड़ोसी चिढ़ जाता है और मन ही मन सोचने लगता है कि अगर ये पागल विजय न मिलता तो अब तक तो मैं इस चूहे को मार चुका होता। इतनी मुश्किल से तो चूहा हाथ लगा था, मगर विजय को तो इस बात की खुशी थी कि उसने सुबह सुबह किसी जीव की जान बचा ली। फिर वो अपना सीना तान के चलने लगता है। दूसरी तरफ हम एसीपी रमाकांत को देखते हैं जो काली नाम के एक खतरनाक गुंडे से मिलने जा रहा था। ये देख काली के इलाके के सभी गुंडे एसीपी रमाकांत की गाड़ी को घेर लेते हैं। अब इन खूंखार गुंडों के झुंड को देखकर रमाकांत के साथी तो डर जाते हैं, मगर रमाकांत शेर की तरह गाड़ी से निकलता है और काली के घर की तरफ बढ़ने लगता है। जाने से पहले वो अपनी गन अपने साथी को देकर ऑर्डर देता है कि इनमें से कोई भी अगर अंदर आने की कोशिश करे तो उसे यहीं ठोक देना। अब अंदर रमाकांत काली के आगे फाइल्स का ढेर लगा देता है और उस पर दुनिया भर की एफआईआर दर्ज थी। रमाकांत काली को बताता है कि देखो, मैं अभी नया नया ज्वाइन हुआ हूँ और मेरे जानने में आया है कि तुम पर छत्तीस मर्डर्स का आरोप है। अगर तुम नहीं चाहते कि मेरे सबसे पहले कैदी तुम बनो तो जैसा मैं कहूँ वैसा ही करो। फिर होम मिनिस्टर भी काली को कॉल करके कहता है कि हमारी पार्टी को तुम्हारी जरूरत है, मैं नहीं चाहता कि तुम जेल जाओ, इसलिए रमाकांत की बात मान लो। फिर रमाकांत काली को वार्निंग देते हुए कहता है कि अब तक तो नेताओं की वजह से तुम बचते रहे हो, मगर आज के बाद अगर तुम्हारी कोई भी शिकायत मेरे कानों में पड़ी तो इसका अंजाम बहुत ही बुरा होगा। फिर अगले सीन में हम देखते हैं कि काली किसी बिजनेसमैन से मिलने गया है जिसके लिए उसने काफी सारे मर्डर्स किए थे। असल में बिजनेसमैन चाहता था कि उसके कॉम्पिटिटर्स रास्ते से हट जाएं ताकि उसका बिजनेस बढ़िया चले, और हुआ भी ऐसा ही। अब काली चाहता है कि बिजनेसमैन उसे अपनी कमाई का बीस परसेंट हिस्सा दे, पर बिजनेसमैन तो यहाँ चालाकी कर देता है और जाके काली के खिलाफ ही तरह तरह की एफआईआर दर्ज करवा देता है। फिर काली को जब ये बात पता लगती है तो उसे गुस्सा आता है कि पहले तो इसने मुझसे इतने सारे मर्डर करवा लिए और अब जब मेरी वजह से इसका बिजनेस चल पड़ा तो ये मुझे बीस परसेंट हिस्सा भी नहीं दे सकता। ऊपर से इसने मेरे खिलाफ इतने सारे केस कर दिए, अब मैं इसे छोड़ूंगा नहीं। इसके बाद काली बीच रास्ते में ही उस बिजनेसमैन को मौत के घाट उतार देता है और लोग बस खड़े देखते रह जाते हैं। फिर हम देखते हैं कि रमाकांत की बीवी एक सॉफ्टवेयर डेवलपर है जिसने अपना नया ऐप लॉन्च किया है। विजय भी उसी की कंपनी में काम करता था। अब ऐप लॉन्च सेरेमनी के दौरान रमाकांत की पत्नी के जरिए विजय और रमाकांत की मुलाकात होती है और सेरेमनी के बाद जब विजय घर जा रहा होता है तब उसे किसी ने कॉल करके कहा कि तुम्हारी माँ और बहन मेरे कब्जे में है, तो अब से जैसा मैं कहूँ वैसा ही करना। ये सुनकर तो विजय घबरा जाता है और तुरंत इस बात की खबर रमाकांत को देता है। रमाकांत कहता है कि शायद कोई मस्ती कर रहा होगा, तुम घबराओ नहीं, मैं तुम्हारे कॉल्स ट्रेस करवाता हूँ और तुम्हारे घर के बाहर एक गार्ड भी तैनात करवा देता हूँ। फिर घर आकर विजय अपने सारे रिश्तेदारों से कॉल करके पूछता है, पर किसी को उसकी माँ और बहन के बारे में कुछ भी पता नहीं था। अब सीसीटीवी के थ्रू पुलिस को विजय की माँ की गाड़ी मिल जाती है। फिर उस इलाके का एक आदमी पुलिस को बताता है कि मैंने देखा एक काली गाड़ी इस गाड़ी का पीछा कर रही थी। फिर उसमें से एक मास्क वाला आदमी उतरा और इसमें से एक औरत और उसकी बेटे को पकड़ ले गया। ये सुनकर पुलिस उस काली गाड़ी को ट्रैक करने का प्लान बनाने लगती है। रमाकांत कहता है जितनी देर पहले किडनैपिंग हुई है उसके मुताबिक तो ये गाड़ी अभी केवल 20 किलोमीटर से ज्यादा दूर नहीं गई होगी। यहाँ रमाकांत को विजय पर भी शक था तो वो उसकी फोन में एक सीक्रेट ऐप इंस्टॉल कर देता है ताकि विजय की सारी एक्टिविटी की उसको खबर मिलती रहे। इसके बाद हम मास्क मैन को देखते हैं जो विजय को कॉल करके एक वीडियो भेजता है और वीडियो में दिखाते हैं कि वही काली गाड़ी को बड़े से ट्रक में डालकर कब का शहर से बाहर भिजवा दिया गया है। इससे पुलिस को पता लग जाता है कि मास्क मैन तो उनसे भी एक कदम आगे है और तो और उसने वीपीएन से अपना लोकेशन भी बदल रखा है जिससे पुलिस उसे कभी ट्रैक नहीं कर पाएगी। मास्क मैन विजय को कहता है कि देखो मैं जैसा कहता हूँ वैसा करते जाओ, वरना जानते हो ना मैं तुम्हारी माँ और बहन का क्या करूंगा। तब विजय डर के मारे उसकी हाँ में हाँ मिलाने लगता है। वो पुलिस को भी इस बारे में ज्यादा कुछ नहीं बताता। फिर रमाकांत विजय की शर्ट पर हिडन कैमरा लगाकर उसे कहता है कि ये तुम्हारी सेफ्टी के लिए है ताकि हम तुम पर नजर रख सके। इसके अलावा कुछ पुलिस वाले भी विजय के घर के बाहर सिविल ड्रेस में पहरा देने लगते हैं। अब मास्क मैन फिर से विजय को कॉल करके कहता है कि तुम्हारे घर के पास जो चिकन की शॉप है वहाँ से एक चिकन लेकर आओ, मगर याद रहे मुर्गा जिंदा होना चाहिए। विजय को चिकन की दुकान में जाते ही उसकी बदबू से उल्टी आने लगती है, पर उसके पास और कोई चारा नहीं था तो वो जिंदा मुर्गा पकड़ के घर ले आता है। फिर मास्क मैन कहता है मैंने तुम्हारे लिए एक पार्सल भिजवाया है, उसे खोलो। उस पार्सल में से एक तेज धार वाला चाकू निकलता है जिससे मास्क मैन विजय को मुर्गे की गर्दन उड़ाने को कहता है। अब आप तो जानते ही हैं कि विजय कितना शांति प्रिय इंसान है, वो तो एक मच्छर को भी ठीक से मार नहीं पाता, जिंदा मुर्गा काटना तो दूर की बात है। तब विजय मास्क मैन से कहता है कि तुम चाहो तो मेरे से पैसे ले लो और मैं इसके लिए बैंक से लोन भी ले लूंगा, पर ये काम मुझसे नहीं होगा। लेकिन मास्क मैन कहता है कि मुझे कोई पैसा नहीं चाहिए, तुम्हें ये काम करना ही होगा। फिर वो उसे उसकी बहन की वीडियो दिखाता है जिसको उल्टा लटका कर उस पर ढेर सारी जलती हुई मोमबत्तियां रखी गई थी। मास्क मैन कहता है कि मैं ये सारी मोमबत्तियां तुम्हारी बहन के शरीर पर गिरा दूंगा अगर तुमने मेरी बात नहीं मानी। ये देख विजय कांपते हाथों से उस मुर्गे का सर धड़ से अलग कर देता है। इससे मास्क मैन की आत्मा मानो तृप्त हो जाती है। वो कहता है कि मैं जानता था कि तुम ये काम कर ही लोगे और तुम्हारा असली टेस्ट तो कल होगा, तो उसके लिए तैयार रहना। अब पुलिस वाले भी ये सब देखकर सोच में पड़ गए थे कि आखिर मामला क्या है, कुछ समझ नहीं आ रहा। फिर अगले दिन जब मास्क मैन विजय से कहीं जाने को कहता है तो पुलिस वाले भी उसका पीछा करने लगते हैं। मास्क मैन को इस बात का पता लग जाता है तो वो विजय से उसके शर्ट में लगा कैमरा निकाल कर फेंकने को कहता है, जिसके बाद वो कहता है कि वहाँ एक सामने गाड़ी खड़ी है, उसमें अपना फोन छोड़ दो और वहाँ रखा फोन उठा लो। ये सब करने के बाद विजय काली के घर आता है, जहाँ उस मास्क मैन ने उसे भेजा था। विजय ना तो काली का नाम जानता था और ना ही ये कि वो एक शातिर क्रिमिनल है। फिर मास्क मैन विजय को ईयरबड्स के जरिए जैसे जैसे कहने को कहता है, विजय काली से वही कहता है। उसने काली से कहा कि मैं काली नाम के बंदे की तुम्हें सुपारी देने आया हूँ। तो काली सोचता है बड़ा अजीब आदमी है, मेरे पास मेरी सुपारी देने आया है। तब काली अपने आदमियों से कहता है कि इसे पकड़ो और इतना मारो कि इसकी अकल ठिकाने आ जाए। और विजय मन में ही सोच रहा था कि ये मैं किस मुसीबत में फंस गया। तभी मास्क मैन को काली का वीडियो कॉल आता है। मास्क मैन ने काली के भाई को भी किडनैप करके किसी अलग कमरे में रखा था। उसने काली के भाई और विजय की माँ इन दोनों की बॉडी से कोई बॉम्ब जैसा सिस्टम अटैच किया था, जिसका एक बटन दबाते ही उनकी जान चली जाएगी। अब वो काली और विजय से कहता है कि मैं तुम दोनों का आमना सामना करवाना चाहता हूँ। अगर काली तुम जीते तो विजय की माँ खत्म, और अगर विजय जीता तो काली का भाई खत्म हो जाएगा। ये सुनकर काली और विजय दोनों के होश उड़ जाते हैं। फिर मास्क मैन के कहने पर सभी को कमरे से बाहर भेज दिया जाता है, सिवाय काली और विजय के। इसके बाद दोनों में जबरदस्त फाइट स्टार्ट होती है। अब दोस्तों विजय ठहरा एक आम लड़का, वहीं काली तो पहले से ही एक खतरनाक गुंडा था। वो विजय को उठा उठा के पटकने लगता है, लेकिन जब विजय को याद आता है कि उससे उसकी माँ की जान चली जाएगी तो अचानक उसमें बहुत ही जोश आ जाता है। विजय वहाँ पड़ा खंजर उठाकर सीधा काली पर वार कर देता है, जिससे उसकी वहीं पर मौत हो जाती है। उसके मरते ही मास्क मैन उसके भाई को भी मार डालता है और विजय की माँ को आजाद कर देता है। अब विजय को यकीन नहीं हो रहा था कि उसके हाथों एक आदमी की जान चली गई है। इधर काली के सारे गुंडे उसकी मौत से बौरा गए थे। वो कमरे का दरवाजा तोड़कर विजय पर टूट पड़ते हैं, मगर रमाकांत सही टाइम पर एंट्री मारकर विजय को उनसे छुड़ा लेता है। अब अगले दिन मास्क मैन सारे मीडिया सिस्टम को हैक कर लेता है और ये खबरें चलाने लगता है कि विजय ने काली को कैसे मारा है, और लोगों के बीच मास्क मैन को लेकर डर का माहौल छा जाता है कि भला ये कैसा सन की किलर है। यहाँ तक कि लोग उसे जल्द ही पकड़कर जेल में डालने की गुहार लगाने लगते हैं। वहीं दूसरी तरफ काली के मर्डर के जुर्म में विजय सलाखों के पीछे था। फिर मास्क मैन रमाकांत को कॉल करके कहता है कि तुम्हें जो उखाड़ना है उखाड़ लो, पर मुझे कभी पकड़ नहीं पाओगे। बेहतर यही होगा कि तुम मेरी बात विजय से करवा दो, मुझे उससे एक और मर्डर करवाना है। ये सुनकर रमाकांत भड़क कर कॉल काट देता है। इससे मास्क मैन भी गुस्सा हो जाता है और वो मीडिया में आकर लोगों से कहता है कि आज रात तुम लोग लाइव मर्डर देखने वाले हो, वो भी इन्हीं सारे न्यूज चैनल पर, इसलिए आज रात 11 बजे तैयार रहना। जिसके बाद रमाकांत विजय से पूछता है कि वो मास्क मैन बार बार तुमसे क्यों बात करना चाह रहा है, कहीं वो तुम्हारा कोई साथी तो नहीं। विजय कहता है कि सर ये कैसी बात कर रहे हो, आपको लगता है कि मैं खुद अपनी माँ और बहन को किडनैप करवाऊंगा। तब विजय की बातों से रमाकांत को उस पर यकीन हो जाता है। अब मास्क मैन शांत रहने वालों में से कहाँ था, तो वो विजय से बात करने के लिए उसके खाने में मोबाइल और उसकी माँ की एक उंगली भेजता है। तब अपनी माँ की कटी हुई उंगली देखकर विजय बेचारा बौखला जाता है और मास्क मैन का कॉल उठाता है। मास्क मैन उससे कहता है कि अब एक और खून करना होगा, इसके बाद मैं तुम्हारी माँ और बहन को सच में छोड़ दूंगा। जिस पर विजय कहता है कि तुम खुद ही सोचो, मैं तो खुद जेल में हूँ, तुम्हारा ये काम कैसे करूंगा।
मास्क मैन कहता है कि उसकी फिक्र मत करो, मैंने सब इंतजाम कर दिया है, जो खाना भेजा है उसे जल्दी से खा लो। विजय वैसा ही करता है और उस खाने में दरअसल जहर मिला था, जिसे खाते विजय को उल्टियां होने लगती हैं। तब पुलिस वाले तुरंत उसे हॉस्पिटल ले जाते हैं, जिसके बाद जो डॉक्टर विजय का चेकअप कर रहा था उसने बाकी के हॉस्पिटल स्टाफ को बेहोश कर दिया और विजय को लेकर फरार हो गया। अब ये खबर पता चलते ही पुलिस और भी ज्यादा चौकन्नी हो जाती है और बड़ी बारीकी से मास्क मैन के सारे वीडियो कॉल्स की जांच करना शुरू कर देती है। तभी रमाकांत की नजर वीडियो में एक बोर्ड पर जाती है जिस पर फ्रोजन फैक्ट्री लिखा था, यानी वो जगह जहां बर्फ स्टोर की जाती है। तब रमाकांत अपनी टीम से कहता है कि 20 किलोमीटर के दरमियान जितनी भी बर्फ की फैक्ट्री है उनका पता करो। इधर जिस डॉक्टर ने विजय को भगाया था उसका नाम था राहुल। राहुल के बेटे को भी मास्क मैन ने किडनैप किया हुआ था और उसी ने उससे विजय को वहां लाने को कहा था। फिर जब दोनों मास्क मैन की बताई जगह पर पहुंचते हैं तो वो टीवी की मदद से उनसे बात करता है। साथ ही वो मीडिया में लाइव जाकर लोगों से कहता है कि स्वागत है आप सभी का मेरे शो पर, मैं आज आप लोगों को लाइव मर्डर दिखाऊंगा। तब राहुल और विजय पूछते हैं कि हमें मारने से पहले कम से कम ये तो बता दो आखिर हमारा कसूर क्या है। मास्क मैन कहता है कि जरूर, ना सिर्फ तुम बल्कि जितने भी लोग हमें लाइव देख रहे हैं वो भी इसका कारण जानना चाहते होंगे। फिर वो बताता है कि जब कोरोना के दौरान ऑक्सीजन सिलेंडर्स की कमी हो गई थी तब अनीता नाम की एक डॉक्टर ने इस पर वीडियो बनाई थी। उसने वीडियो को सोशल मीडिया पर अपलोड करके इस मामले पर अपनी आवाज भी उठाई थी, जहां ऑक्सीजन सिलेंडर्स की स्मगलिंग करके उन्हें अमीरों को दुगनी कीमत पर बेचा जा रहा था, वहीं गरीब बेचारे कीड़े मकोड़ों की तरह मर रहे थे जिनके बारे में सोचने वाला कोई भी नहीं था। तब देखते ही देखते वो वीडियो वायरल हो गई, जिसके बाद गवर्नमेंट ने अनीता के हॉस्पिटल में तुरंत 200 ऑक्सीजन सिलेंडर्स भिजवाए थे। अब उसी हॉस्पिटल में भ्रष्टाचारी राहुल भी काम करता था। उसने गरीब लोगों तक उन ऑक्सीजन सिलेंडर्स को पहुंचने ही नहीं दिया, बल्कि अपनी जेब भरने के लिए उन ऑक्सीजन सिलेंडर्स को प्राइवेट हॉस्पिटल में बेच दिया। जब अनीता को इस बात की खबर लगी तो वो राहुल से इस बात का जवाब मांगने गई। बदले में राहुल ने उसे कहा, अगर तुम मेरे साथ एक रात बिताती हो तो मैं थोड़े बहुत ऑक्सीजन सिलेंडर्स गरीबों में बंटवा दूंगा। इस पर अनीता ने राहुल को धमकी दी कि वो ये सब मीडिया में जाकर बताएगी, जिसके डर से राहुल ने अनीता को रास्ते से हटाने के लिए उसकी सुपारी काली को दी और काली और उसके भाई ने मिलकर ही अनीता को उसकी बिल्डिंग के नीचे मार डाला और बिल्डिंग में रहने वाले लोग भी खड़े खड़े तमाशा देखते रहे, मगर किसी ने भी अनीता की मदद नहीं की। फिर मास्क मैन कहता है, मैंने उन सारे लोगों के नाम की चिट्ठियां बनाई थी जो उस दिन खड़े खड़े अनीता को मरता देख रहे थे। फिर मैंने उन चिट्ठियों को हवा में उड़ाया जिसमें विजय का नाम आया। इसी वजह से मैंने उसकी माँ और बहन को किडनैप किया था ताकि उसे वही महसूस करा सकूं जो उस दिन अनीता को महसूस हुआ होगा। ये सब सुनकर पब्लिक की आंखों में आंसू आ जाते हैं और विजय और राहुल को भी अपने किए पर पछतावा होने लगता है। इसके बाद मास्क मैन कहता है कि इस बार का खेल बहुत ही सिंपल है, अगर राहुल ने विजय को हरा दिया तो उसका बेटा बच जाएगा। वहीं विजय ने राहुल को हराया तो आरी राहुल के बेटे की बॉडी को दो टुकड़ों में काट देगी। दूसरी तरफ मास्क मैन ने राहुल की माँ और बहन दोनों को कांच के बॉक्स में बंद रखा था बॉक्स के अंदर का ऑक्सीजन खत्म होते ही दोनों का खेल खत्म हो जाएगा। यही टाइम लिमिट थी। अब राहुल और विजय के पास एक दूसरे को मारने के लिए केवल पाँच मिनट थे। यहाँ विजय के सर पर तो खून सवार हो गया था तो वो राहुल को इतना मारता है कि पाँच मिनट के अंदर ही उसकी मौत हो जाती है। तभी रमाकांत भी पता लगाकर उस लोकेशन पर पहुँच जाता है। उसकी शक के मुताबिक बीस किलोमीटर के अंदर ही एक पुरानी बर्फ़ की फैक्ट्री थी, जहाँ बैठे बैठे मास्क मैन अपना खेल खेल रहा था। तब रमाकांत के आते ही मास्क मैन वहाँ से भाग निकलता है, जिसके बाद रमाकांत विजय की माँ, उसकी बहन और राहुल के बेटे को ज़िंदा बचा लेता है। इसके अगले दिन कोर्ट ये फैसला सुनाता है कि विजय ने जो कुछ भी किया, वो सिर्फ़ अपने परिवार की जान बचाने के लिए किया, इसलिए उस पर लगे सभी इल्जामों को खारिज करके उसे बाइज्जत बरी किया जाता है, जिसके बाद रमाकांत विजय को जेल से रिहा करवाने आता है और उसे बताता है कि आज तक मास्क मैन ने जितने भी वीडियो कॉल्स किए या वो जितनी बार भी मीडिया में लाइव आया, वो सभी तुम्हारे रिकॉर्ड किए हुए वीडियो थे ना, क्योंकि जब मैं फैक्ट्री में आया तभी उसकी लाइव वीडियो मीडिया में चल रही थी, जबकि वो तो पहले ही भाग चुका था। उसने तुम्हारी माँ और बहन को जिस कांच में रखा था, उसका ऑक्सीजन लेवल भी ऐसे सेट किया था कि ऑक्सीजन खत्म होने पर भी उनकी जान ना जाए। रही बात राहुल के बेटे की तो तुमने उस मैकेनिकल आरी के नीचे भी रोड लगाई थी, यानी चाहे जो भी जीतता, वो ब्लेड राहुल के बेटे को नहीं काटती। फिर वो कहता है कि तुम्हारी माँ की कटी हुई उंगली की रिपोर्ट आ गई है, जिससे हमें पता लगा कि उंगली को काटने से पहले उसे इंजेक्शन देकर सुन किया गया था। फिर बड़ी सावधानी के साथ उंगली को काटा गया। ऐसा तो सिर्फ़ उनका कोई करीबी ही कर सकता है, जो ना चाहता हो कि उनको जरा सी भी तकलीफ़ हो, यानी वो इंसान तुम ही थे, है ना? साथ ही वो कहता है कि मास्क मैन हमेशा ये बात कहता था कि कर्मा घूम फिर कर हमेशा वापस आता है। यही लाइन सेम तुम भी अक्सर कहा करते थे। क्यों? ये बात साफ़ है कि मास्क मैन तुम ही हो। क्या मस्त प्लान बनाया है दोस्त? अपने दुश्मनों को सजा भी दे दी और जनता की नज़रों में हीरो भी बन गए। ये सुनकर विजय भी हैरान हो जाता है और आखिर उसे कबूल करना पड़ता है कि हाँ वही मास्क मैन है। विजय कहता है कि मैंने ही अपनी माँ और बहन के साथ मिलकर ये प्लान बनाया था, जिसकी प्लानिंग करने में मुझे पूरे दो साल का वक्त लगा और वो अनीता जिसका राहुल ने मर्डर करवाया था, वो मेरे पड़ोस में ही रहती थी। बेचारी बचपन से ही अनाथ थी, इसलिए मेरे माँ बाप ने उसे हमारे साथ साथ बड़े प्यार से पाल पोस कर बड़ा किया था और वो मुझे मेरी बहन जितनी ही प्यारी थी। भला उसके साथ कोई ऐसा करे और मैं चुप रहूँ, ऐसा कैसे हो सकता था? मेरे पिताजी तो इतने अच्छे आदमी थे जिन्होंने कोरोना के समय अपना मास्क उतार कर एक प्रेग्नेंट औरत को पहना दिया था ताकि उसकी जान बच जाए। अब ऐसे पिता का बेटा होकर मैं इस अन्याय को चुपचाप कैसे देखता रहता? वो आगे बताता है कि जब काली और उसका भाई अनीता को मार रहे थे, तब मैं और मेरा परिवार हॉस्पिटल में थे। उस समय तो मैं उसे बचा नहीं पाया, लेकिन अब मुझे इस बात की खुशी है कि मैंने आखिरकार अनीता का बदला लेकर उसे इंसाफ दिला दिया। इस पर रमाकांत विजय से कहता है कि देखो, मेरे पास ये फ़ाइल है, इसमें तुम्हारे खिलाफ सारे सबूत हैं जो इस बात पर इशारा करते हैं कि तुम ही मास्क मैन हो, और अगर मैं ये सबको बता दूँ तो तुम्हें सजा होने से कोई नहीं रोक सकता। अब मैं तुम्हें दो ऑप्शन देता हूँ। पहला ये कि तुम हमारे लिए सीक्रेट एजेंट का काम करो, और दूसरा ये कि मैं इस फ़ाइल को ले जाकर कोर्ट में पेश कर दूँ, जिस पर विजय पहले ऑप्शन को चुनता है। और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर खत्म होती है। दोस्तों, आपको ये मूवी कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और इसके अलावा आप कौन सी मूवी का एक्सप्लेनेशन चाहते हैं वो भी कमेंट कीजिएगा। बाकी अगर आपको हाल ही में ये कमाल की मूवी देखनी है तो आप ये वीडियो देख लीजिए।